तो वही मोसम है कुछ इस तरह का मतलब दूपका तो नामी नी ठंडा मोसम हो रख है एक दम बड़ी आवाला देखो तो मोसम को देखते हुए मन कर गया अलुवा खाने का उसे तो पकोडे पकाडे खान का मन कर आगर पर इनका मन कर आलुवा खान का तो पोजी की प्रमाइश थी बेशन का लुआ अपर दिया है शरू यहां पर बेशन और गी डाल के बूलना शरू अब यह वैसे तो हम लेते गाई का दूद तो यहां पर रख दिया है मैंने दूद गरम ओने के लिए जो हम हलोवे में डालेंगे यहनि के दूद की पाद डालती हूं पहले वी रेसी पी डाली है मैंने बेशन के अलोवे की दूद के साथ देखो बुनने वाला है बेशन हमारा इसमें थोड़ा सा मैने ग्यों काटा भी मिलाया सूजी नहीं थे आज मेरे पास वैसे मैं सूजी और बेशन का बनाती हूँ और यहां पर ले लिया है मैंने एक छोटा सा कप यानि गिलास काजू का यह डालेंगे टूटे वे काजू है यह इसलिए लाती है अलगे अलवे में खामा जाएं और आज बदाम भी खतम है कजू ही काम आयेगा यह चोटा गिलास लिया है कजू का तो यहां पर वही दूद भी गरम हो गया अच्छे से उबल गया है और यहां पर हमारा बेशन भी तैयार हो गया देखिए पूरा ब्राउन कलर हो गया है मुन के अब इसमें डालेंगे पाथ दूद्गी पाथ डाल दी है एक बार मिक्स कर लेते हैं तो देखिए पाथ डालने के बाद कुछ ऐसा हो गया है अब इसमें डाल देंगे थोड़ी चीनी मतलब जितनी भी अम मीठा चाहिए हमारे को अब इसको भी एक बार मिक्स कर लेती हूँ तो वही अब डाल देंगे इसमें काजू तो वही अलोवा पुछ इस तरह से हो गया है तैयार अब गैस को खर देते हैं बंद तो वही मैंने डाल दिया है प्लेट में और लगा दी है चम्मच भी एक आपके लिए है आजाई ही आप भी गर्मा गर्म हलुआ और ठंडा ठंडा मौसम तो देखिए वही सच में मैंने थोड़ा सा खा लिया है बहुत ही टेस्टी बनया है एकदम ये देखिए दूर से ही दीख रहा है ये देखो